चलिए आज मैं एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इनके बाल इतने लंबे हैं और हमने इतने छोटे कट कर दिए। ये हेयर कट बहुत मज़ेदार होने वाला है। क्लाइंट हमारी बहुत बोल्ड है and she wants to cut her hair really short. So उनको लगता है कि बाल छोटे करवाने हैं क्योंकि कलर करवाया था, उनको डैमेज लग रहे थे, नहीं मज़ा आ रहा, अभी संभालने में मुश्किल हो रही है। तो she is like कि मुझे छोटे कटवाने हैं। तो मेरे पास आई हैं, हम शॉर्ट भी करेंगे, बैक में कोई you we length नहीं देना है, हमें स्ट्रेट लेंथ रखना है और थोड़ा मूवमेंट भी ऐड करेंगे इसके अंदर। तो बहुत मज़ेदार क्लास है। हमने लेंथ पूछ लिया है, कलर वाले बाल ऑलमोस्ट सारे चले जाएंगे। हम 12 इंच के करीब ये बाल काट रहे हैं, काट दिए। आप लेंथ देख रहे हो, शोल्डर्स के करीब है एकदम। हम हेड एकदम नीचे रखेंगे, स्ट्रेट लाइन क्रिएट करेंगे। मैं बालों को पकड़ रहा हूँ, इनके मैं हेयर एक्सटेंशन बनाऊंगा ताकि हम इसको बाद में यूज़ कर सकते हैं for our hair experiments. Okay, तो फिर से मैंने बाल काटे उसी तरीके से, ध्यान से देखते जाइए, एंड then इसको मैं संभाल के रख लूँगा। तो हमारे पास एक लाइन जो है वो क्रिएट हो गई है, स्ट्रेट लाइन। अब इसमें मैं स्टार्ट कर दूंगा लेयर्स ऐड करना 90 डिग्री पे। देखिए ध्यान से, उसी तरीके से मैं बाल काट रहा हूँ, जस्ट सी it. हम इसमें थोड़ा मूवमेंट ऐड कर रहे हैं जिसकी वजह से बाल, देखिए सारे बाल हमें you length ना मिले पीछे, तो हम 90 पे नहीं उठाएंगे, उसको टूवर्ड्स the centre partition लेके आएंगे। देखिएगा पहले यहाँ पे काटता हूँ मैं 90, ये नहीं काटना है, ये नहीं काटना है, इसको सेंटर पार्टीशन में लेके आना है पूरे बालों को। फिर जिगजैग काटना है, उसी तरीके से जिगजैग काटते जाओ और ये बहुत अच्छा मूवमेंट भी आएगा और you length भी क्रिएट नहीं होगा। तो अभी दूसरा सेक्शन ले रहे हैं हम। पहले प्रोफाइल सेक्शन में half of the ear sub section लिया था, अभी मैंने सीधा हॉर्स शू सेक्शन ले लिया है। मैंने बाल गीले कर लिए हैं। बाल गीले करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जब भी आप बाल गीले करोगे is good. और साथ साथ में हमारी अपकमिंग क्लासेस भी हैं, उसके बारे में भी बता देता हूं मैं, आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कलर की क्लास 14 मार्च से स्टार्ट हो रही है 2023। अगर आपको ज्वाइन करना है you guys can join any time. ये स्क्रीन पे मेरा नंबर आ रहा है, उस पर क्लिक कर दें। इन बालों को भी सेंटर पार्टीशन पे लेके आऊँगा, ध्यान से देखिएगा, उसी तरीके से यहाँ पे, यस। और हम इंस्टाग्राम पे बहुत सारी रील्स डाल रहे हैं अभी, जाके देखिएगा हेयर एक्सटेंशन कैसे बनाते हैं इन कटे हुए बालों से। तो मैं hair extension for hair experiment बनाने वाला हूँ, आप उसको यूज़ कर सकते हो फ्यूचर में अपने हेयर एक्सपेरिमेंट में, उसकी भी रील्स डाल रहा हूँ मैं। ओके, तो इन सारे बालों को पीछे लेके आ रहा हूँ, शोल्डर के पीछे। ओके, मैं दोबारा से चेक करूंगा, कोम करूंगा, जहां पे मुझे थोड़ी बहुत गलती लगती है मैं काट दूंगा। जिग जैग 45 एंगल पे, 45 डिग्री एंगल पे मैं अपनी सीजर को होल्ड करता हूं जब भी बाल काटता हूं। और स्ट्रेट लेंथ भी चेक कर लूंगा, जो फ्रंट वाले बाल काटे हैं उनकी लेंथ लंबी तो नहीं लग रही।
तो वो भी शॉर्ट कर दूंगा। अभी अदर साइड ध्यान से कॉम करूंगा, सारे बाल लेके आऊंगा सेंटर पार्टीशन पे, बाल पकड़ लूंगा अपनी पिंकी फिंगर मतलब छोटी फिंगर के नीचे और जिग जैग में कट कर दूंगा सारे बालों को। और इन बालों को मैं संभाल के रख लूंगा। इसी तरीके से मैं लेंथ शॉर्ट करता जा रहा हूँ, बाल संभाल के रख रहा हूँ और सारे बालों को शोल्डर के पीछे लेके आ रहा हूँ। फ्रंट के हेयर एकदम शोल्डर के पीछे लेके आ रहा हूँ। अब इसका जो ड्रायर है वो भी बहुत मज़ेदार है। ड्रायर नहीं करेंगे हम इसके अंदर, हम इसके अंदर कुछ और करके दिखाएंगे आपको, वो भी देखिएगा। अभी लेंथ देख लेता हूँ, चेक कर लेता हूँ। अभी रह गया मेरा हॉर्स शू सेक्शन, उसको कैसे करना है। हॉर्स शू सेक्शन में भी एक हाफ मून सेक्शन निकाल के छोड़ दूंगा मैं और सारे बालों को अच्छे से गीला करके इन बालों को भी ऊपर 90 डिग्री पे, सेंटर पार्टीशन जो होगा वो 90 डिग्री पे कटेगा और बाकी सारे बाल जो हैं वो सेंटर पार्टीशन पे आके कटेंगे। सेंटर पार्टीशन 90 डिग्री पे कटेगा, साइड वाले बाल सेंटर पार्टीशन पे आके कटेंगे, जो सेंटर का 90 डिग्री है वहां पे आके कटेंगे। मैं पीछे लेके आऊंगा थोड़े से बाल ताकि वेरिएशन दे दूं, क्रिएट कर दूं इसके अंदर। ये क्लास हर एक एंगल से मैं प्लान करता हूँ, मुश्किल हो जाता है बनाना, but it's okay, next time से ट्राई करूँगा कि आपको सब तीन चार कैमरा मुझे ख़रीदने पड़ेंगे उसके लिए कि हर एक एंगल पे मैं आ, कैमरा लगा दूँ और आपको अदर साइड का भी व्यू आ जाए। आई प्लान, या फिर मुझे एक you know higher करना पड़े कैमरामैन जो मेरा ये काम कर सके, सब तरफ घूम सके जब मैं बाल काट रहा हूँ। तो इस साइड के बाल भी उसी तरीके से कॉम करूँगा। हमारी हेयर एक्सटेंशन की क्लास आ रही है, जेंट्स हेयर कट की क्लास आ रही है और मेकअप की क्लास आ रही है, हेयर कलर की क्लास आ रही है, basic to advance hair cutting की क्लास आ रही है। कोई भी क्लास आप ज्वाइन करना चाहते हो मुझे मैसेज करिए स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे। स्क्रीन पे नंबर अभी आपको दिखाई देगा, ये रहा seven zero five three one one six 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 six, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप पे और डिटेल पूछ सकते हैं, सर अपकमिंग क्लासेस के बारे में बताइए, और उसका फ़ीस भी पूछ सकते हैं। चलिए टॉप के पोर्शन जो है सेंटर पार्टीशन वाले बॉक्स एरिया जो मैंने हाफ मून छोड़ा था वो 90 डिग्री पे काट के छोड़ दूंगा। उसके बाद हम बालों को कर लेंगे ड्राई ड्रायर से, जो कि है मेरे पास डाइसन का ड्रायर, बहुत अच्छी मशीन है। अगर आप ख़रीदना चाहते हो थोड़े एक बार पैसे ज़्यादा लगेंगे बट ये लाइफ टाइम चलेगा, बहुत ज़्यादा हैंडी है, छोटा सा है, आराम से पकड़ा जाता है, बहुत अच्छे बालों को ड्राई करता है, स्ट्रॉन्ग मशीन है। और इसके बाद जैसे ही हम ड्राई कर देते हैं, बालों को सुखा लेते हैं 80-90 परसेंट, अभी बालों में मैं करूंगा टोंग सेटिंग, सिर्फ एंड्स के ऊपर, सिर्फ एंड्स के बालों को हल्का सा आउट करके छोड़ देना है, प्रॉपर कर्ल्स नहीं देने हैं, एंड्स के बालों को आउट करके छोड़ देना है। मैं ये वीडियो जो है आपको इसलिए दिखा रहा हूँ, अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हैं तो एंड्स को हल्का हल्का आउट करके छोड़ते जाओ, पूरे बालों को कर्ल्स मत करो। तो हल्का आउट करने से क्या होगा, आपके बालों का जो शेप आपने दिया है वो दिखना शुरू हो जाएगा कि आपने क्या क्रिएट किया बालों में, क्योंकि बालों की लेंथ पहले से स्ट्रेट है, बाल स्ट्रेट है, राइट। और उसको अलग से दिखाने के लिए हमें करना पड़ेगा उनको हल्का सा आउटवर्ड्स, आउटवर्ड्स ब्लो ड्राई कर सकते हो। मैं आउटवर्ड्स प्रेफर करता हूँ टोंग सेटिंग। एक तो ये ज़्यादा स्टे करती है ज़्यादा देर तक, ब्लो ड्राई से भी ज़्यादा, और रिजल्ट बहुत अच्छा रहता है। और क्लाइंट को भी थोड़ा ऐसा लगता है you know कुछ डिफरेंट किया है, सब लोग ब्लो ड्राई तो करते ही हैं। और कुछ लोग टिपिकल क्लाइंट होते हैं जो जिनको सिर्फ ब्लो ड्राई ही चाहिए, आपका एक्सपेरिमेंट कुछ नया जो आप करना चाहते हो वो नहीं चाहिए, तो क्लाइंट से पहले पूछ लें, बात कर लें कि उनको क्या चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है लाइक कर दो और सब लोगों के साथ शेयर किया करो अपने फ्रेंड्स के साथ जो लोग वीडियो देखते हैं या जो लोग ये काम करते हैं हेयर ड्रेसिंग का। ओके, ये वीडियो ज़रूर शेयर करो। हम आगे बढ़ेंगे उसी तरीके से सारे बालों को सिर्फ एंड्स से आउट कर रहा हूँ, हल्का सा हाफ जो टोंग है सिर्फ हाफ ही आउट करता हूँ और छोड़ देता हूँ। फुल कर्ल भी, फुल जो कर्ल्स होते हैं वो भी नहीं कर रहा हूँ, इसीलिए ताकि ये बाल और आ, मुझे एकदम प्रॉपर you know typical वो आउटवर्ड्स कर्ल्स नहीं चाहिए, मुझे सॉफ्ट कर्ल्स चाहिए, इसलिए हल्का सा आउट करके छोड़ दे रहा हूँ। इसमें मेरे पास अलग अलग साइज़ हैं, जैसे ये वन इंच है, मैंने अभी one one and half inch ली है, तो वो गोल्डन कलर की है टोंग सेटिंग, और ये ब्लैक कलर की है। तो अपकमिंग वीडियोस में अगर मैं हेयर कट करता हूँ या वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो आपको उसके अंदर वो दिखाई देगी, उसका रिजल्ट और भी अच्छा आता है। तो हर एक साइज़ का टोंग ज़रूर रखें अपने पास। सब लोग वीडियो देख रहे हैं, मज़ा आ रहा है, कुछ नया सीखने को मिला तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें सब लोगों के साथ। और जो लोग पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, please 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 subscribe this channel और बेल का आइकन दबाएँ ताकि अपकमिंग वीडियोस आपको मिल सके, ताकि जो मैं वीडियो अपलोड करूं या डालूं अपने चैनल पे तो आपको मैसेज आ जाएगा कि ये वीडियो HAIRSOLUTION वालों ने अभी डाली है, आप जाके देख सकते हो। वैसे हम एवरी डे लाइव भी आते हैं हमारे चैनल पे ही, बट जिस दिन कुछ इशू होता है तो हम वीडियो अपलोड कर देते हैं। बीच बीच में वीडियो भी रहती है और लाइव भी आते हैं। तो टॉप के पोर्शन को भी उसी तरीके से मैं हल्का सा एंड्स को आउट करके छोड़ दे रहा हूँ। देखिए कुछ ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा एंड्स को आउट करके छोड़ दे रहा हूँ, मुझे ज़्यादा नहीं करना है कुछ, सिर्फ शेप देना है, एंड्स को शेप दे रहा हूँ। देख रहे हैं आप ध्यान से। Even on other side box area को हम स्ट्रेट ही रखेंगे। ये हमारा फाइनल लुक है। हेयर कट कैसा लगा आप लोगों को, मज़ा आया देख के? You like it guys? अभी ये देखिए मूवमेंट कितना ज़्यादा आ गया है, शॉर्ट लेंथ हो गई है और कलर्ड वाले हेयर सारे निकल गए हैं और पोनी भी हो रही है। सबसे बड़ी बात, इतने छोटे बालों में पोनी होना मुश्किल हो जाता है, बट हमने लेंथ अकॉर्डिंगली रखी है ताकि पोनी हो जाए। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दें। थैंक यू सो मच आज के वीडियो के लिए। आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। लाइक शेयर कमेंट करके सब्सक्राइब कर दो। Thank you.